Hello everyone, sixth class student, most welcome back to my channel Rajneesh Kaur. आज हम करेंगे आपकी साइंस की बुक का third chapter fibre to fabric. ये जर्नी है बेटा फाइबर्स की, किस तरह से हमें फाइबर्स मिलते हैं, कहाँ से मिलते हैं, सोर्सेज क्या हैं इनके और किस तरह से इनको अरेंज करके हम फैब्रिक तक पहुँचते हैं, क्लोथ्स तक पहुँचते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहेली और बूझो से। उन्होंने बेटा अपनी साइंस क्विज कंपटीशन में जो उनके स्कूल में हुआ वहाँ पे प्राइज़ विन किया। अब वो बड़े एक्साइटेड थे, उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने पेरेंट्स के लिए सुंदर सी ड्रेस लेकर जाएंगे, है ना। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा क्लोथ्स की मटेरियल की वैरायटी देखी एक शॉप पे। तो शॉपकीपर ने उन्हें बताया कि भाई ये देखो, ये कुछ चीज़ें कॉटन की हैं, कुछ सिंथेटिक हैं, वुलन भी हैं, मफलर शॉल्स भी हैं, तो आप इनमें से सिलेक्ट कर लो कुछ भी। तो there were many silk saris as well, है ना। पहेली और बूझो जो बड़े एक्साइटेड हो गए, उन्होंने टच किया फैब्रिक को, है ना, डिफरेंट टाइप्स के फैब्रिक्स को टच करके फील किया। तो उन्होंने क्या ख़रीदा, at last finally they bought a woollen muffler and a cotton sari, है ना। इसको ख़रीदने के बाद जब वो शॉप से बाहर निकले तो पहेली और बूझो ने ये नोटिस करना शुरू कर दिया कि उनकी सराउंडिंग्स में तो वेरियस टाइप्स ऑफ फैब्रिक्स हैं, है ना। कहीं बेडशीट्स हैं, कहीं ब्लैंकेट्स हैं, कर्टन्स हैं, टेबल क्लोथ्स हैं, टॉवल्स हैं, डस्टर्स हैं, और ये सभी के सभी डिफरेंट काइंड्स ऑफ फैब्रिक से बने हैं। तो इवन उनके जो स्कूल बैग्स हैं, गनी बैग्स हैं, है ना, वो भी डिफरेंट काइंड ऑफ फैब्रिक से बने हुए हैं। तो उन्होंने अब ये कोशिश करना स्टार्ट कर दिया बच्चों कि मैं हम लोग ना फैब्रिक को आइडेंटिफाई करेंगे कि whether they are made up of cotton, wool, silk, synthetic. तो आप बच्चों से भी मेरा ये क्वेश्चन है कि आप अपने घरों में क्या करो, मम्मा की हेल्प से डिफरेंट टाइप्स के फैब्रिक्स निकाल कर उनको क्लासीफाई करो, है ना, ताकि आपको आइडेंटिफिकेशन हो कि कौन सी चीज़ कॉटन की है, सिल्क की है, सिंथेटिक है या वुलन है। तो आइए देखो एक एक्टिविटी करते हैं, एक्टिविटीज़ के थ्रू ही हम सीखते हैं, है ना। 3.1 में क्या है, वैरायटी इन फैब्रिक्स, कि फैब्रिक्स में वैरायटी कैसी है। तो एक्टिविटी 1 की बात करेंगे बेटा, तो आ, आप नियर बाय आपके कोई दर्जी की दुकान है, टेलरिंग शॉप, तो आप उसको ज़रा विजिट करके आओ, घूम के आओ वहाँ पे। आपने क्या करना है बच्चे, कलेक्ट करनी है कटिंग्स, है ना। टेलर की शॉप है तो खूब सारी कटिंग फैब्रिक्स आपको मिल जाएंगे। तो फिर आपने उनको टच करके फील करना है, है ना, कि वो किस तरह का उनका टेक्सचर है। फिर उनको लेबल करना है फैब्रिक्स को कि whether they are made up of cotton, silk, wool, synthetic, है ना। टेलर की आप हेल्प ले सकते हो अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है आइडेंटिफाई करने में, तो वो आपको अच्छे से समझा देगा, घर में आपके मदर आपको समझा देंगे। तो आप ना हैरान रह जाओगे कि इतने डिफरेंट टाइप्स के फैब्रिक्स किस चीज़ से बने होते हैं, है ना। तो एक्टिविटी टू में हम क्या करेंगे बेटा? कॉटन फैब्रिक हमने जो सिलेक्ट की है, एक पीस उसका सिलेक्ट कर लेंगे कॉटन फैब्रिक का, है ना, जिसको हमने एक्टिविटी वन में लेबल किया था। अब इसके बाद हम ये फाइंड करने की कोशिश करेंगे कि एक लूज थ्रेड हमें कहीं से मिले, यान। लूज थ्रेड को हम थ्रेड को हम क्या बोलते हैं? यान। ओके, तो एक एज से हम उसको खींचेंगे और अगर कोई लूज यान नहीं है, नहीं खिंच रहा हमसे, तो हम हेल्प लेंगे। किसकी? हम एक पिन या नीडल की हेल्प से उस यान को निकालेंगे। तो हम ये देखेंगे कि fabric fabric is made up of yarns arrange together. Okay, underline कर लो इसको कि फैब्रिक किससे बना होता है बेटा? जब डिफरेंट यार्न्स जो थ्रेड्स हैं उनको हम अरेंज करें तब हमारे पास फैब्रिक आता है, है ना। तो what are these yarns made of? अब हमने पूरी नॉलेज लेनी है ना इस जर्नी की, Fibre to Fabric की। तो ये क्वेश्चन भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब यार्न्स किससे बने होते हैं। तो 3.2 फाइबर टॉपिक में हम एक्टिविटी 3 करेंगे, जहाँ पे हम एक यार्न लेंगे किसी कॉटन फैब्रिक का, ओके, कॉटन के कपड़े का। तो हमने उस यार्न को क्या करना है, टेबल पे रख देना है। Then उसको एक एंड से प्रेस करना है अपने थंब के साथ और दूसरी तरफ से स्क्रैच कर देना है उस यार्न को, है ना, जिस तरफ से उसकी लेंथ है उसके अगेंस्ट उसको स्क्रैच कर देना है with the help of our nails. हम क्या देखेंगे बच्चे कि यार्न जो है वो स्प्लिट हो गया डिफरेंट थिन स्ट्रैंड्स में, अलग अलग और भी छोटे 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 धागे निकल आए उसमें से। देखो 3.4 में ये एक्टिविटी शो हो रही है, 3.5 में देखो यार्न कैसे स्प्लिट हो गया है डिफरेंट थिन स्ट्रैंड्स में। अब आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि जब आप कोशिश कर रहे हो, when you try to thread a needle, आप एक सुई में ना उसकी नीडल की आई में धागा डाल रहे हो थ्रेड, तो आपके, आपको बड़ी प्रॉब्लम होती है, वो उसको क्रॉस नहीं कर पाता आई ऑफ द नीडल को थ्रेड। तो आप क्या कर देखते हो कि थ्रेड के एंड में बहुत सारे थिन स्ट्रैंड्स आ गए हैं जिसकी वजह से उसको क्रॉस नहीं कर पा रहा। तो यही जो थिन स्ट्रैंड्स है ना, मेरा आपको समझाने का मतलब है कि ये जो थिनर स्ट्रैंड्स हैं इन्हीं को हम बेटा फाइबर्स बोलते हैं। ओके, तो fabrics are made up of yarns and yarns, they are further made up of fibres. तो अब थोड़ा सा समझ में आया आपको कि जो फैब्रिक कॉटन हमारे पास था वो यार्न की अरेंजमेंट से बना है, यानी थ्रेड की अरेंजमेंट से, और ये यार्न्स जो है ये फर्दर छोटे-छोटे फाइबर से बने हैं। अब क्वेश्चन आपके दिमाग में ये आना चाहिए, where do these fibres come from, कि ये फाइबर्स बेटा हमको कहाँ से मिलते हैं, इनका सोर्स क्या है। The fibres of some fabrics such as cotton, jute, silk and wool, they are obtained from plants and animals. Okay, हमें ये जितने भी मैंने फैब्रिक्स के नाम लिए ना बेटा, चाहे वो कॉटन है, जूट है, सिल्क है, वूल है, ये हमें प्लांट्स और एनिमल्स से मिलते हैं, ये आप अच्छे से जानते हो, तो इसीलिए हम इनको किस कैटेगरी में रखते हैं? These are known as natural fibres. Okay, अगर हम कॉटन जूट की बात करें तो प्लांट से मिलते हैं, वूल एंड सिल्क हमें एनिमल से मिलती है, तो आ, इनको हम नेचुरल फाइबर्स बोलते हैं। तो क्या डेफिनेशन बन गई यहाँ पे? The fibres which obtained from plants और animals they are known as natural fibres. और प्लांट फाइबर्स में हमें कॉटन जूट का एग्जाम्पल लिखना है, एनिमल फाइबर्स में हमें वूल एंड सिल्क का लिखना है। आगे हम फ्लीस ऑफ शीप की बात आई है तो आपके दिमाग में आएगा ये क्या होता है? हेयरी स्किन होती है बेटा ये शीप और गोट की, जहाँ से हमें वूल मिलती है। तो इसके अलावा हम रैबिट या कैमल्स के हेयर से भी हमें जो है फाइबर मिलता है। सिल्क फाइबर की बात करें तो सिल्क वॉर्म का जो लाइफ साइकिल आपने पढ़ा है अपनी पिछली क्लास में, कुकून स्टेज होती है ना बेटा उसकी, तो उस कुकून स्टेज में हमें वो सिल्क थ्रेड्स, सिल्क फाइबर्स मिलते हैं जो हम अलग कर लेते हैं उससे। तो for thousands of years natural fibres जो थे वो अवेलेबल थे फैब्रिक्स को बनाने के लिए, लेकिन पिछले कुछ सौ सालों के करीब कुछ फाइबर्स जो हैं वो केमिकल सब्सटेंसेस से भी बने हैं बेटा, ठीक है। वो केमिकल सब्सटेंसेस क्या हैं? जिनको ह्यूमन बींग्स ने बनाया है लेबोरेटरीज में, ठीक है, आर्टिफिशियल हैं वो, तो they are known as synthetic fibres. तो इसके एग्जाम्पल्स अगर आपको एग्जाम में आते हैं तो आपने क्या लिखना है? पॉलिएस्टर, नायलॉन, एक्राइलिक। एक्राइलिक क्या है? आर्टिफिशियल वूल। आर्टिफिशियल वूल को हम एक्राइलिक बोलते हैं। एक तो नेचुरल वूल होती है ना, हमें एनिमल से मिलती है, एक हम केमिकल सब्सटेंसेस से आर्टिफिशियल वूल बनाते हैं, उसको एक्राइलिक बोलते हैं। क्लियर? 3.3 सम प्लांट फाइबर्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है कॉटन। इन दिनों समर्स चल रहा है तो समर्स में हम लोग मोस्टली कॉटन फैब्रिक पहनते हैं, है ना। तो have you ever made wicks of oil lamps? आप ऑयल लैम्प्स देखे हैं आपने? What do you see use for making these wicks? तो ये जो कॉटन वूल है बेटा, ये यूज़ होती है मैट्रेस, रजाइयाँ, पिल्लो जो आपके सराहने हैं घर के, उनमें फिल करने के लिए कॉटन वूल, ठीक है। तो टेक सम कॉटन वूल आप लीजिए अपने हाथ में, pull it apart and look at its edges. What do you observe? आप देखोगे छोटे छोटे थिन स्ट्रैंड्स हैं इसमें जो फर्दर कॉटन फाइबर से बने हैं। तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा, where does this cotton wool come from? ये कॉटन वूल कहाँ से आई है? It is grown in the fields. खेतों में बेटो, बेटा इसको उगाया गया है और जहाँ पर कॉटन प्लांट्स ग्रो किए जाते हैं ना, ऐसे प्लेसेस में जो वहाँ की सॉइल होती है बेटा वो ब्लैक कलर की होती है और वहाँ का जो क्लाइमेट है वो बहुत गर्म होता है। तो can you name some states of our country where cotton is grown?
क्या आप इंडिया में ऐसी स्टेट्स फाइंड आउट करोगे? करोगे और मुझे बताओगे भी, ठीक है? कहाँ कहाँ पे होती है मैं आपको बता देती हूँ। कॉटन जो है वो जैसे हमने बोला ब्लैक सॉइल और वार्म क्लाइमेट में होता है, तो ये साउथ में होती है कॉटन ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे सॉइल जो होती है वो ब्लैक कलर की होती है। जैसे हमारा हो गया तमिलनाडु हो गया, कर्नाटका हो गया, मध्य प्रदेश हो गया। तो अब बात उठती है कि वो पार्ट बताओ हमें कॉटन प्लांट का जिससे हमें कॉटन मिलती है। तो कॉटन बॉल से मिलती है, और ये कॉटन बॉल्स जो होते हैं वो कॉटन प्लांट के फ्रूट्स होते हैं बेटा। तो कौन सा पार्ट देता है हमें cotton? Cotton bolls which is a fruit, ठीक है, वो फ्रूट है कॉटन प्लांट का। और इसका साइज एक लेमन नींबू होता है ना, इतने साइज के होते हैं ये। तो जब ये मैच्योर हो जाते हैं, यानी जब पक जाते हैं, तो बॉल्स बर्स्ट, ये बॉल्स बर्स्ट हो जाते हैं, खुल जाते हैं, ओपन हो जाते हैं, और इनके जो सीड्स जिसके ऊपर कॉटन फाइबर्स लगे होते हैं वो दिख दिखते हैं, ठीक है। जब ये बर्स्ट हो जाते हैं ना बॉल्स, तो वो हमें दिखते हैं। तो have you ever seen a cotton field that is ready for picking? तो कईयों ने देखा भी होगा, और कई आ, देखो जरा इस फिगर में देखो आप कैसे कॉटन फील्ड से ये कॉटन बॉल्स लेके आए हैं, ठीक है। तो ये बॉल्स जो हैं कॉटन के, ये यूजुअली हाथों से तोड़े जाते हैं, है ना, और फिर इन फाइबर्स को हम लोग सेपरेट करते हैं सीड्स से, क्योंकि सीड्स हमें नहीं चाहिए, फाइबर्स चाहिए कॉटन। तो कॉम्बिंग का प्रोसेस होता है बाय कॉम्बिंग, जैसे हम कंघी करते हैं ना अपने बालों में, वैसे कॉम्बिंग करते हैं सीड्स की। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं गिनिंग ऑफ कॉटन, ठीक है बेटा। The process of combing of seeds is also known as ginning of cotton, very important. तो ये गिनिंग सबसे पहले की जाती थी बेटा, ट्रेडिशनली की जाती थी हाथों से, है ना, हाथों से कॉम्बिंग की जाती थी, अलग किया जाता था कॉटन फाइबर्स को, लेकिन अब मशीन से करते हैं। फिर हम जूट की बात करेंगे तो जूट हमें मिलता है जूट प्लांट की स्टेम से, और ये प्लांट रेनी सीजन में कल्टीवेट किया जाता है। इंडिया की बात करें तो वेस्ट बंगाल, बिहार, असम में इसकी कल्टीवेशन सबसे मैक्सिमम है जूट प्लांट की। नॉर्मली इसको हार्वेस्ट कब किया जाता है, कब काटा जाता है? जब इस प्लांट की फ्लावरिंग स्टेज होती है। तो इसकी स्टेम्स को काटने के बाद पानी में इमर्स यानी डुबो के रखा जाता है कुछ दिनों के लिए, ताकि ये स्टेम सॉफ्ट हो जाए, गल जाए, और रॉट होने के बाद इसके फाइबर्स जो हैं ईजिली हम हाथों से सेपरेट कर सकें, ठीक है। तो अब आप देखो कि फैब्रिक्स बनाने के लिए fibres first converted into yarns, how it is done. तो हम देखते हैं स्पिनिंग ऑफ कॉटन यार्न किस तरह से होती है। हमने क्या किया, कुछ कॉटन वूल ले लिए एक हाथ में, अब हमने अपने थंब और फोर फिंगर दूसरे हाथ में आ, कुछ पिंच ले लिया उसका। Now gently start pulling out of the cotton, दोनों हाथों से उस रुई को हम पुल करना स्टार्ट किए। हम कई बार करते हैं खेल खेल में।
तो कंटिन्यूसली ट्विस्टिंग द फाइबर्स, फिर उसको हम ट्विस्ट कर दें तो are you able to make a yarn, एक धागा आप बना लोगे। तो this process of making yarn from fibres is called spinning. इस तरह से जो यार्न हम बनाते हैं फाइबर से, इसको हम स्पिनिंग का नाम देते हैं इस प्रोसेस को। तो इस प्रोसेस में फाइबर्स जो हैं वो एक मास ऑफ कॉटन वूल से क्या बन जाते हैं, ट्विस्ट करके थ्रेड बन जाता है। This brings the fibres together to form a yarn. A simple device जो यूज़ की जाती है बेटा स्पिनिंग के लिए वो है हैंड स्पिंडल, ठीक है, जिसको हम तकली भी कहते हैं। और जो दूसरा हाथ होता है हमारा वो डिवाइस को ऑपरेट करता है, है ना, जिसको हम उस डिवाइस को हम क्या बोलते हैं, चरखा। ओके, तो use of charkha was popularised by Mahatma Gandhi, जो फादर ऑफ नेशन है हमारे, तो उन्होंने ही स्टार्ट किया था सबसे पहले। इंडिपेंडेंस मूवमेंट का एक पार्ट रहा था कि स्वदेशी चीज़ों का उपयोग करना है, तो उन्होंने इनकरेज किया था पीपल, लोगों को, भारत के लोगों को, कि वो आ, हाथ से बने हुए कपड़े पहने, ठीक है, जिसको हम खादी बोलते हैं, और shun imported clothes made in the mills of Britain, और जो ब्रिटेन में कपड़े बनते हैं उनका त्याग करें, वो नहीं पहनने। तो to popularise and promote khadi, the government of India, जिनको उन्होंने क्या बनाया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने Khadi and village industry commissions बनाया 1956 में, और लार्ज स्केल पर स्पिनिंग हुई with the help of spinning machines. After spinning yarns are used for making fabrics. तो ये तो आपको समझ में आया। अब यार्न टू फैब्रिक में, यार्न तक तो आपको बात समझ में आ गई, आगे चलो जरा कौन से प्रोसेस हैं। There are so many ways जिस फैब्रिक्स बनते हैं यार्न से। तो टू जो प्रोसेस हैं कॉमन हमारे लिए, they are weaving and knitting. तो वीविंग की बात करें तो एक्टिविटी टू में आपने नोटिस किया था ना कि टू सेट्स ऑफ यार्न को जब हम अरेंज करते हैं तो फैब्रिक बनता है। तो what is weaving, definition क्या होगी वीविंग की? It is the process of arranging two sets of yarns together to make a fabric. ठीक है, तो वीविंग आप घर में आपकी मदर्स भी करती हैं, कई बार आपने देखा होगा। एक्टिविटी फाइव में देखो बेटा, आपने टू शीट्स लेनी है पेपर की, डिफरेंट कलर्स की होनी चाहिए, स्क्वायर पीसेस में इनको कट कर लो, इनकी लेंथ इक्वल होनी चाहिए, है ना, स्क्वायर पीसेस ऑफ लेंथ है ये, और विड्थ इसकी इक्वल होगी thirty centimetre from each sheet. अब आपने फोल्ड कर देना है शीट्स को हाफ में। On one sheet draw lines as shown in the, देखो ये फिगर आपको दिखी हुई है यहाँ पर किस तरह से आ, ये कर रहे हैं कटिंग करके। तो ये वीविंग विद पेपर स्ट्रिप्स है। यहाँ पे यार्न्स, टू यार्न्स की बात की थी ना हमने वीविंग में, तो यहाँ पे टू कलर के पेपर स्ट्रिप्स की बात की गई है। तो ये सेम फैब्रिक उसी तरह का बन रहा है। तो फिगर 3.12 ए में देखिए।
आ, फिर थ्री पॉइंट वन टू बी में देखिए, फिर आपके पास पैटर्न तैयार हो गया डी वाले पार्ट में पूरा, वीविंग ऑल द स्ट्रिप्स। तो इसके बाद देखो बेटा हैंडलूम, ये लेडी है ना, ये हैंडलूम ऑपरेट कर रही है। In a similar manner two sets of yarns are woven to make a fabric. जैसे हमने पेपर वाली एक्टिविटी की तो two set of yarns use होता है फैब्रिक बनाने के लिए। तो थिन होते हैं ये, हमारे पेपर स्ट्रिप से तो ज़्यादा थिन होते हैं। Of course weaving of fabric is done on looms. और ये किस मशीन पे किया जाती है वीविंग, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। लूम्स पे बोलते हैं इनको, ठीक है, लूम्स मशीन्स होती हैं। The looms are either hand operated और पावर ऑपरेटेड। या तो हम इसको हाथ से ऑपरेट करते हैं या पावर सप्लाई से इसको ऑपरेट किया जाता है। फिर निटिंग की बात करें हम, सेकंड जो प्रोसेस है हमारा यार्न टू फैब्रिक की तरफ, तो have you noticed how sweaters are knitted? आपने अपनी मम्मियों को देखा है ना आपका स्वेटर बनाते हुए, नहीं देखा तो देखो, देखो फिगर थ्री पॉइंट वन फोर में आपको याद आ जाएगी, ठीक है। तो देखो किस तरह से इसमें जो है वो निटिंग का प्रोसेस किया जा रहा है। It is use to make a piece of fabric. तो have you ever pulled the yarn from a torn pair of socks, है ना? अगर आपकी सॉक्स कहीं फट जाती है वुलन, तो वहाँ से आपने, आपको बड़ा मज़ा आता है उसको खींचने में। What happens, a single yarn gets pulled out continuously as the fabric gets unravelled. तब तक आप उसको करते रहते हो। Socks and many other clothing items are made of knitted fabrics. Knitting is done by hand and also on machines. हाथों से भी बेटा निटिंग की जाती है और मशीन से भी हम करते हैं ये, ठीक है। तो आजकल मशीन से ज़्यादा है क्योंकि डिमांड पूरी करनी होती है, जल्दी हो जाता है काम, कम लेबर में, कम टाइम में। Now Paheli wants to know if you have seen any fabrics that are made of the fibres on the outer covering of coconut. Coconut husk होती है ना ब्राउन कलर की जो निकालते हैं हम, तो वो कहते हैं इससे भी क्या बनते हैं, what are these fibres normally used for? Yes, तो मैं आपको बता दूं, जो आप रोप्स खेलते हो, मैट्रेसेस घर में आ, आ, बिछाते हो, कुछ बैग्स होते हैं, तो वो हस्क से बनते हैं, ठीक है। तो weaving and knitting are used for making different kinds of fabric. These fabrics are used for a variety of clothing items. तो हिस्ट्री क्या है क्लोथिंग मटेरियल की, एक बार समझ लेते हैं। तो पुराने ज़माने में बेटा जो लोग थे ना, वो क्लोथ्स के लिए क्या मटेरियल यूज़ करते थे? तो आप देखोगे bark of trees, big leaves, है ना, animal skins, fur of animals, ये सब कुछ यूज़ करते थे अपनी बॉडी को कवर करने के लिए। लेकिन जैसे जैसे लोगों ने सेटल होना शुरू किया, खेती आई, एग्रीकल्चर डिस्कवरी हुई, उसकी इन्वेंशन हुई खेती की, they learn to weave twigs.
घास के उन्होंने ट्विग्स बनाना शुरू कर दिए, मैट्स बनाना शुरू कर दी, बास्केट्स बनाना शुरू कर दी। फिर वाइन्स, एनिमल फ्लीस और hair were twisted together into long strands. अब ये जो थे फैब्रिक में कन्वर्ट किए उन्होंने, वीव किया उनको। The early Indians wore fabrics made out of cotton that grew in the regions near the river Ganga. Okay, Ganga नदी के किनारे जो कॉटन होती थी उसको उन्होंने यूज़ किया to cover their body. Then flax की बात करें हम तो flax is also a plant part, ठीक है, तो it gives natural fibre, jute की तरह और कॉटन की तरह ये भी हमें नेचुरल फाइबर देता है। एंशिएंट इजिप्ट की बात करें तो कॉटन और flax they were cultivated near the river Nile, underline this, and they were used for making fabrics. ये हमारी हिस्ट्री है बेटा। In those days stitching was not known, लोगों को सिलाई नहीं आती थी उन दिनों। People simply draped the fabrics around different parts of their body, जैसे लपेट लेते हैं ना उस तरह। Many different ways of draping fabrics were used. With the invention of the sewing need, uh, sewing needle, जो सुई की मशीन की सुई होती है, people started stitching fabrics to make clothes. लोगों ने शुरू किया कपड़ों को स्टिच करना। Now stitched clothes have gone through many variations since this invention. But is it not amazing? ये कोई हैरानी वाली बात नहीं थी that even today sari, dhoti, lungi, turban, ये सारी चीज़ें जो हैं अनस्टिच्ड पीस ऑफ फैब्रिक की तरह इनको यूज़ किया जाता है। Just as there is a large variety in the food eaten all over our country, a large variety exists also in fabrics and clothing items. जैसे हमने पिछले चैप्टर्स में पढ़ा आपके सिक्स्थ क्लास में कि फूड की लार्ज वैरायटी यूज़ होती है हमारे कंट्री में, उसी तरह से फैब्रिक्स और क्लोथिंग आइटम्स की भी बहुत ज़्यादा वैरायटी है हमारी कंट्री में। तो ये देखिए एक आपको फ्लो चार्ट दिया है यहाँ पे लास्ट में, किस तरह से कॉटन को, कॉटन रोल्स को कॉम्ब करके यानी गिनिंग वाले प्रोसेस से फाइबर बनाया जा रहा है, फाइबर को स्पिन किया जा रहा है, यार्न बनाया जा रहा है, और यार्न के टू प्रोसेस हैं, निटिंग और वीविंग, उससे फैब्रिक तैयार हो रहा है। तो this is the, uh, journey of fibre to fabric. तो these are the keywords, cotton wool, fabric, fibre, knitting, spinning, weaving, yarn. हमने अच्छे से इसको डिस्कस किया है चैप्टर में। समरी भी आपने पढ़ लेनी है सब बच्चों ने, because it is recapitulation of the chapter. तो बेटा आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहता है। इस वीडियो को सुनने के बाद ज़रूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। A lot of love to you, thanks for your support. आपकी वजह से ही ये चैनल इतना राइज हो रहा है। Once again have a nice day. Thanks बेटा।